जय हिंद, स्वागत है आपका अपने स्टडी 24 Jharkhand YouTube channel में। बच्चों, जब से झारखंड बोर्ड के क्लास एट, नाइन और इलेवन यानी कि तीनों क्लास के छात्र छात्राओं के बोर्ड एग्जाम 2024 के रिजल्ट को लेकर के एक बहुत बड़ा अपडेट या खुशखबरी है जो आप लोग यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे हैं, जिसमें आप लोग देख रहे हैं कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने आपके रिजल्ट को जारी करने को लेकर के नोटिस जारी कर दिया है, जिस नोटिस में दिया गया है कि आप लोगों का जो रिजल्ट है किस तिथि को जारी होगा और कितने बजे जारी होगा। और बच्चों, मैं आज इस वीडियो के माध्यम से इस नोटिस को लाइन बाय लाइन बहुत ही अच्छे ढंग से समझा करके आप लोगों को बताऊंगा और साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आप लोगों को बोर्ड एग्जाम में कितना नंबर लाना होगा या फिर कितने विषयों में पास करना होगा ताकि आप लोग पास हो जाएंगे, आप लोग प्रमोट होकर के अगले क्लास में जाएंगे। इसीलिए बच्चों, आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। तो बच्चों, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपके रिजल्ट को लेकर के यह जो झारखंड एकेडमिक काउंसिल का नोटिस है इसे हम लोग लाइन बाय लाइन देखें तो इसे आप लोग सबसे ऊपर में देख सकते हैं लिखा हुआ झारखंड अधिविद्य परिषद रांची, यानी कि इस नोटिस को झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने ही आपके बोर्ड एग्जाम के रिजल्ट को घोषित करने को लेकर के जारी किया है। इसके बाद बच्चों आगे इसमें लिखा हुआ है झारखंड अधिविद्य परिषद रांची द्वारा आयोजित वार्षिक आठवीं, नौवीं एवं ग्यारहवीं परीक्षा 2024 के परीक्षा फल का प्रकाशन दिनांक 15/5/2024 को 11 बजे पूर्वाह्न में जैक सभागार में किया जाना है। यानी कि आप लोग जितने भी क्लास एट के हैं, नाइन के हैं और इलेवन के स्टूडेंट हैं, तो आप लोगों का जो इंतजार की घड़ी थी कि हम लोगों का रिजल्ट किस दिन घोषित किया जाएगा, तो ये नोटिस में स्पष्ट दिया गया है कि आप लोगों का जो रिजल्ट है ये 15/5/2024 को यानी कि 15 मई 2024 को घोषित किया जाएगा 11 बजे सुबह में। और बच्चों, जिस दिन आपका रिजल्ट घोषित किया जाएगा उस दिन मैं आप लोगों के लिए इस यूट्यूब चैनल पर लाइव रहूंगा और आप लोगों के रिजल्ट को देखने या दिखाने में पूरा हेल्प करूंगा। इसके बाद बच्चों आगे इसमें लिखा हुआ है कि इस अवसर में आपकी गरिमामयी उपस्थिति प्रार्थित है, यानी कि आप लोग जितने भी रांची या फिर अगल बगल के कोई भी स्टूडेंट हैं, गार्जियन हैं, टीचर हैं या फिर शिक्षा विभाग का कोई भी पदाधिकारी हैं, तो जब रिजल्ट को घोषित किया जाएगा झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो के द्वारा या फिर अन्य पदाधिकारियों के द्वारा या फिर शिक्षा सचिव के द्वारा, तो उस समय आप लोग भी झारखंड एकेडमिक काउंसिल के ऑफिस में या फिर सभागार में जाकर के और देख सकते हैं कि किस ढंग से आप लोगों के रिजल्ट को ऑनलाइन जारी किया जा रहा है। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आप लोग यहाँ पर नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है सचिव झारखंड अधिविद्य परिषद रांची, यानी कि इस नोटिस को झारखंड एकेडमिक काउंसिल के सचिव ने जारी किया है। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों का जो एग्जाम हुआ है तो उसमें जो पांच विषय का एग्जाम हुआ है, कुल मिलाकर के विशेष तौर पर आपका पांच सब्जेक्ट था और पांच विषय का आपने एग्जाम लिखा है, तो इसमें आप लोग अगर केवल चार विषय में पास होते हैं और एक विषय में फेल भी हो जाते हैं फिर भी आप लोगों को जो है पास घोषित किया जाएगा। यानी कि आप लोग प्रत्येक सब्जेक्ट में इंटरनल असेसमेंट और थ्योरी का जो आप लोगों का ओ एम आर सीट पर एग्जाम हुआ है तो उसमें अगर तीनों पूरा जो है दोनों मिला करके, यानी कि इंटरनल और थ्योरी दोनों में मिला करके तैंतीस तैंतीस प्रतिशत लाएंगे हर सब्जेक्ट में, यानी कि चार सब्जेक्ट में कम से कम, तो भी आप लोग जो है अगले क्लास में प्रमोट हो जाएंगे, पास हो जाएंगे, आप लोग फेल नहीं होंगे। और इसके बाद आप लोग जो है अगले क्लास में जा करके नए किताब के साथ में जो पढ़ाई शुरू कर देंगे। और वहीं पर अगर कोई बच्चा फेल हो जाते हैं क्लास एट में तो उसके लिए स्पेशल एग्जाम होता है, ताकि उसको जो है फिर से उस एग्जाम को दे करके, एक दो विषय का एग्जाम दे करके जिसमें फेल होंगे तो उसको दे करके वे पास हो जाते हैं और वे लोग क्लास नाइन में जा करके प्रमोट हो जाते हैं और नाइन की पढ़ाई शुरू कर देते हैं। लेकिन जो क्लास नाइन और इलेवन के स्टूडेंट हैं तो इन लोगों के लिए कोई भी स्पेशल एग्जाम नहीं होता है। यानी कि आप लोगों का जो रिजल्ट घोषित किया जाएगा पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस को, और अगर कोई भी स्टूडेंट क्लास नाइन या इलेवन का है और वो जो है दो विषय में फेल हो जाता है, केवल तीन विषय में पास होता है तो वो फेल हो जाएगा। और ऐसे स्थिति में इन बच्चों के लिए स्पेशल एग्जाम या फिर कंपार्टमेंटल एग्जाम नहीं होता है, यानी कि फिर से उसको जो है एक साल तक क्लास नाइन और इलेवन में ही पढ़ना होगा और अगले साल जब फाइनल एग्जाम होगा उसमें फिर से फॉर्म भरना होगा और सभी विषयों का एग्जाम देना होगा। और उसमें अगर आप लोग पास होंगे तब फिर अगले क्लास में अगला साल जो आप लोग क्लास नाइन से टेन में जा सकते हैं या फिर क्लास इलेवन से जो है ट्वेल्व में जा सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर स्पष्ट हो रहा है कि क्लास एट के छात्रों के लिए स्पेशल एग्जाम होता है और वहीं पर क्लास नाइन और इलेवन के छात्र अगर फेल हो गए तो एक साल फिर से उसी क्लास में रहना होगा। तो बच्चों इस तरह से आज आपसे Jharkhand बोर्ड के क्लास एट, नाइन और इलेवन तीनों क्लास के छात्र छात्राओं के बोर्ड एग्जाम 2024 के रिजल्ट को लेकर के महत्वपूर्ण नोटिस था, जिसे मैंने आप लोगों को लाइन बाय लाइन बहुत ही अच्छे ढंग से बताया और साथ ही साथ आप लोगों का जो परीक्षा में पास होने का कंडीशन है उसे भी पूरा डिटेल से बताया। और बच्चों ठीक इसी तरह से आपके लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होते हैं या फिर मेरे तरफ से कोई भी जानकारी होती है तो इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपसे छात्रों तक भेजता रहता हूं। इसीलिए आपसे छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं। और बच्चों यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो बच्चों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand. Thank you, best of luck. आप लोगों का रिजल्ट बहुत ही अच्छा आवे और आप लोग प्रमोट होकर के अगले क्लास में जाए, ये हम दिल से कामना करते हैं। Thank you.